Great morning students. I hope all are fine and safe at your home. आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ तीन शब्द को पढ़ेंगे। बच्चों, इस पाठ को पढ़ने से पहले हम एक गेम खेलते हैं। हम आज खेलेंगे शब्दों की अंताक्षरी। मैं आपको एक शब्द बोलूँगी और आप सभी ने उसके लास्ट वर्ण से शब्द बनाते हुए चलना है। तो देखिए, पहला शब्द है अनार। र से राम वेरी गुड मैं से मन, न से नाक वेरी गुड कैसे काम। तो ये हमारे क्या बन गए? शब्द। वर्णों के सार्थक मेल से क्या बनते हैं? शब्द। तो शब्द किसे कहते हैं? वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। मीन्स जिसका कुछ अर्थ निकलता हो, वो क्या कहलाते हैं? शब्द। शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक और निरर्थक। आज हम अपने पाठ में यही सब पढ़ने वाले हैं। तो चलिए अब हम अपने पाठ को पढ़ते हैं। पाठ तीन, शब्द वर्ण। जुड़िए और समझिए। अब सभी बच्चे मेरे साथ जुड़ जाएँ और इसे समझें। बच्चों, आज हम सभी शब्दों की अंताक्षरी खेलेंगे। मैं एक शब्द बोलूँगा और आप सभी एक एक करके शब्द के आखिरी वर्ण से नया शब्द बनाएँगे। पहला शब्द है आराम। रीचा, अब आप मैं वर्ण से एक शब्द बनाओ। अब अध्यापक ने क्या कहा बच्चों को कि हम सभी अंताक्षरी खेलेंगे। मैं आपको शब्द बोलूँगा और आप उसके आखिरी वर्ण से अलग शब्द बनाएँगे। तो रीचा को क्या दिया है? मैं। रीचा ने मैं से बनाया मछली। नेक्स्ट स्टूडेंट ली से लीची, ची से चीता, ता से ताला। आगे देखिए, अभी आप सबने शब्दों की अंताक्षरी खेली, जिससे हमारे पास कितने सारे शब्द इकट्ठे हो गए। परंतु कई बार हम जल्दबाजी में वर्णों को आगे पीछे भी जोड़ देते हैं, जिससे सही शब्द नहीं बन पाता। आइए जाने कि गलत अथवा निरर्थक शब्द कैसे बन जाते हैं। अब हम किसके बारे में जानेंगे? निरर्थक शब्द कैसे बनते हैं उसके बारे में जानेंगे। तो देखिए नेक्स्ट पेज पर आपको सबसे पहले दिख रही है चित्र दिखाई दे रहे हैं ना सभी को? तो देखिए, फ़र्स्ट चित्र किसका है? किला, बाज़ार, सर्दी, जोकर। बच्चों, ऊपर जो चित्र दिए गए हैं, उनसे नीचे लिखे नाम शब्द हैं। ये शब्द वर्णों को मिलकर बने हैं, जैसे क जमा ई जमा ल जमा आ। क्या बना? किला। आगे देखिए अब, अगर इन्हीं वर्णों को पलट दें तो शब्द बनेगा। अब किला में जो वर्ण आए हैं, इनको क्या कर दें हम? पलट दें, मीन्स इनको बदल के लिखे तो देखिए कैसे लिखा जाएगा। ल जमा आ जमा क जमा ई, तो क्या शब्द बना? लाकी, जिसका कोई अर्थ नहीं है। इसका कोई अर्थ नहीं है, अतः यह शब्द नहीं है। शब्द तो वे होते हैं जिसका कोई अर्थ होता है, अब इसका कोई अर्थ ही नहीं तो ये क्या नहीं है? शब्द भी नहीं है। गॉट it? किला शब्द सार्थक यानी अर्थ के साथ है और लाकी शब्द निरर्थक यानी अर्थ के बिना है। इसी तरह आगे बढ़ देखिए, शब्द है जाबार, धीरस, रज, रखजो, जो ऊपर दिए हुए थे हमारे सामने चित्र में, वही क्या कर दिए हैं, नीचे उनको बदल के लिखा गया है, जिससे उनका कोई अर्थ नहीं है। ये तीनों भी कोई शब्द नहीं है क्योंकि इनके भी कोई अर्थ नहीं है। इस प्रकार वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। किसे कहते हैं शब्द? वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। ये देखिए, शब्द किसे कहते हैं? वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं, जैसे किताब, कुर्सी, मेज, पेन, पेंसिल आदि। ओके, आगे देखिए नेक्स्ट पेज पर शब्द भेद। अब हम पढ़ेंगे शब्द भेद। अर्थ के आधार पर, मीन जिसका अर्थ निकलता है उसके आधार पर दो तरह के होते हैं शब्द। कितने तरह के? दो, सार्थक और निरर्थक। सार्थक शब्द वर्णों के मेल से बने ऐसे शब्द जिनका कोई न कोई अर्थ होता है, सार्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे कुर्सी, पेड़, घास, कपड़ा आदि। सेकंड है हमारा निरर्थक शब्द, वर्णों के मेल से बने ऐसे शब्द जिनका कोई अर्थ नहीं होता है, निरर्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे मड़, खच, खन आदि।
ये देखिए, शब्द भेद अर्थ के आधार पर शब्द दो तरह के होते हैं, सार्थक और निरर्थक। सार्थक देखिए पहले, वर्णों के मेल से बने ऐसे शब्द जिनका कोई अर्थ होता है, सार्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे कपड़ा, मेज, पेड़ आदि। आगे देखिए अब निरर्थक शब्द, वर्णों के मेल से बने ऐसे शब्द जिनका कोई अर्थ नहीं होता है, निरर्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे खच, मड़ आदि। आगे देखिए, आओ दोहराएँ। अब हम दोहराएँगे कि हमने पाठ में क्या-क्या पढ़ा है। शब्द दो या दो से अधिक वर्णों के मेल से बनते हैं। शब्द किससे बनते हैं? दो या दो से अधिक वर्णों के मेल से। वर्णों के सार्थक मेल को ही शब्द कहते हैं। शब्द दो तरह के होते हैं, सार्थक और निरर्थक। I hope शब्द पाठ में जो आज हमने पढ़ा वो आपको समझ आ गया होगा। हमने पढ़ा शब्द किसे कहते हैं, वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। शब्द के प्रकार, अर्थ के आधार पर शब्द दो तरह के होते हैं, सार्थक और निरर्थक। सार्थक वे शब्द होते हैं जिनका कोई अर्थ निकलता है, जैसे मेज, कुर्सी आदि। निरर्थक निरर्थक वे शब्द होते हैं जिनका कोई अर्थ नहीं होता है, जैसे अड़, सड़ आदि। आप सभी ने इस पाठ को रीड करना है। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।